Hello everyone, welcome back to my channel Life simplified by Sarika. Okay so ये आज का वीडियो का रीज़न क्या है कि जो मैंने पहले एक वीडियो अपलोड किया था कि waiting list number कहाँ से आप चेक कर सकते हो या इमीडिएट placement का ऑप्शन अगर आपको देखना होगा तो वो आप कहाँ से देख सकते हो, तो उसी में कुछ चेंजेस हुए हैं, उसके लिए आज का ये वीडियो है। एक्चुअली ऐसे कोई चेंजेस नहीं हुए, डिज़ाइन चेंज हो गई है। आप जब लॉगिन करते थे तब लॉगिन करने के बाद जो पेज ओपन होता था उस पेज की डिज़ाइन चेंज हो गई होगी, आपने भी नोटिस किया होगा। ये डिज़ाइन यानी कलर चेंज हो गया है। एंड जब ओपन हो जाता था तब जो ऑप्शंस लेफ्ट कॉर्नर में जो आते थे अब वो ऑप्शंस कुछ बढ़ गए हैं, कुछ गए हैं, तो कुछ गए नहीं है, कोई ऑप्शन गया नहीं है, सिर्फ एक ही पॉइंट में तीन या चार ऑप्शंस ऐड ऑन हो गए हैं। ओके, सो वही चेंजेस क्या है वो देखने के लिए आज का ये वीडियो है। ओके, सो पहले वो चेंजेस देख लेते हैं।
गूगल पर जाके टाइप करेंगे C A R A CARA, then search bar पे क्लिक करेंगे, फिर पेरेंट्स ऑप्शन पे क्लिक करेंगे, then resident Indian parents पे क्लिक करेंगे। ओके, अब यहाँ पे यूज़र आईडी एंड password डाल के लॉगिन करेंगे। ओके, अब एक्सट्रीमली सॉरी, ये पूरा पेज मैं आपको नहीं दिखा सकती, साइड में मेरी पर्सनल इन्फॉर्मेशन है इसलिए। फर्स्ट ऑप्शन है होम, जो अभी ओपन हुआ है वही।
सेकेंड ऑप्शन है अपलोड डॉक्यूमेंट्स। सो यहाँ पे देख लीजिए आपको ये डॉक्यूमेंट्स की पूरी लिस्ट आ गई। अब ये डॉक्यूमेंट्स की फ़ाइल की साइज़ कौन सी चाहिए, कौन कौन से डॉक्यूमेंट अपलोड करने हैं, वो मैंने सेकेंड वीडियो में क्लियरली इलाबोरेट किया है। प्लीज़ वो वीडियो आप एक बार देख लीजिए। Okay
okay so now next point is reserve child. Okay, so जब Baby का आपको refferel आता है एंड आपको जब Baby रिजर्व करना होता है, आपको refferel पसंद आने के बाद, तो आपको इस पॉइंट पे क्लिक करके Baby को रिजर्व करना ही होता है। Okay okay now next point is special need children for adoption. So इस पे क्लिक करेंगे तो फोर कैटेगरीज आपको दिखेंगी। ओके, सो किसी ने मुझे पूछा था कि सिबलिंग का ऑप्शन कहाँ पे होता है, तो ये देखिए एंड में यहाँ पे है sibling children. Okay, so as per the category आप क्लिक करोगे तो आपको समझ में आ जाएगा। ओके, सो नेक्स्ट पॉइंट देख लेते हैं इमीडिएट placement का। सो, बहुत लोगों का क्वेश्चन होता है ये इमीडिएट placement का पॉइंट कहाँ पे होता है, तो ये होम पेज पे ही होता है लेफ्ट कॉर्नर में। ओके, सो इमीडिएट placement यानी क्या, ये मैंने एक स्पेशल वीडियो बनाई है इसके लिए, तो वो वीडियो आप प्लीज़ एक बार ज़रूर देख लीजिए, उसकी लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रही हूँ। अभी ये जो पेज ओपन हुआ है क्लिक करने के बाद, ये आपको जब आप फर्स्ट टाइम क्लिक कर रहे होंगे तो आपको ये रीड करना ही करना है। ओके, तो वो रीड होने के बाद आप नीचे बॉक्स में टिक जो आया है वहाँ पे क्लिक करेंगे और कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे तो आगे आपके पॉइंट्स आ जाएंगे। सिंगल, सिबलिंग, ओके, उसके अकॉर्डिंगली आपको क्लिक करना है। ओके, सो आपको सारे रेफरल्स दिख जाएंगे। तो वो रेफरल्स आपको कैसे रिजर्व करने हैं, क्या करना है, वो सारा मैंने इमीडिएट placement ऑप्शन में समझाया है। प्लीज़ वो वीडियो एक बार देख लीजिएगा। एंड इमीडिएट placement की list once in a week update होती रहती है, तो एवरी वीक आप चेक करते रहिए। ओके, सो अब नेक्स्ट पॉइंट देख लेते हैं। लेकिन आपको पहले ध्यान में आ रहा है ना, मैंने यही है वो लॉगिन करने के बाद जो होम पेज ओपन हुआ है ना, उसी को सिर्फ जूम करके आपको दिखा रही हूँ ताकि आपको क्लियर दिखाई दे। Okay, so change agency for HSR, ये क्यों होता है? अगर आपको किसी एचएसआर एजेंसी का बिहेवियर अच्छा नहीं लगा तो आप एचएसआर की एजेंसी चेंज कर सकते हो। तो एचएसआर की एजेंसी कैसे सिलेक्ट करना है ये मैंने फर्स्ट पार्ट में दिखाया है, या आपने ऑलरेडी सिलेक्ट किए तो आपको पता ही है। ओके, सो एचएसआर की एजेंसी सिलेक्ट करके यहाँ पे सिर्फ एज पर जो जो इन्फॉर्मेशन चाहिए वो सिर्फ आपको फिल करते जाना है, दैट्स इट। ओके, सो अब नेक्स्ट पॉइंट क्या है वो देख लेते हैं। Okay, so next point is request for HSR revalidation. अगर किसी ने फर्स्ट adoption किया है और उन्हें सेकंड adoption करना है तो उन्हीं के लिए है ये पॉइंट। ओके, तो आपको वापस एचएसआर की पूरी प्रोसीजर करने की ज़रूरत नहीं है, आप सिर्फ इस पर क्लिक कर दीजिए and as per the info आप फिल करते जाइए। ओके, सो नेक्स्ट पॉइंट देख लेते हैं, update choice for adoption. Okay, so यही है वो पॉइंट जिसका सिर्फ नाम चेंज हुआ है, बाकी अंदर जो ऑप्शन है वो सारे सेम है और इसी के लिए आज का ये वीडियो बना है। ओके, सो अगर आपको Baby का जेंडर, एज, कैटेगरी, कोई भी स्टेट या हेल्थ स्टेटस, इसमें से कोई भी अगर आपको चेंजेस करने होंगे ना तो आप इस पॉइंट के थ्रू कर दीजिए। ओके, सो ऑटोमेटिकली ऊपर वो इन्फो फिल हो जाएंगी। एंड वो सब कैसे करना है ये मैंने फर्स्ट पार्ट में भी दिखाया है, न्यू वीडियो जो अपलोड किया है online form filling का तो उसमें भी दिखाया है। ओके, सो प्लीज़ वो नया वाला वीडियो भी एक बार देख लीजिए। एंड आप ये जो अपडेट हैं, ये जो चेंजेस है, ये सिर्फ तीन बार कर सकते हो, उससे ज़्यादा नहीं। ओके, अब नेक्स्ट पॉइंट है व्यू चिल्ड्रन अवेलेबिलिटी। सो इसमें अगर आपको आपने जो भी तीन स्टेट सिलेक्ट किए हैं तो आपको बारी बारी करके स्टेट डालने होंगे, तो उसमें adoption के लिए कितने बेबीज़ अवेलेबल है वो आपको पता चल जाएगा। एज पर द फॉर्म आपको फिल करते जाना है, जो आपने online form filling के वक्त इन्फॉर्मेशन फिल करी है वही इन्फॉर्मेशन यहाँ पे रिपीट करनी है। ओके, सो सिर्फ सबमिट पे क्लिक करेंगे तो आपको सारे इन्फॉर्मेशन क्लियरली दिख जाएगी।
Okay, so next point is view your seniority. So ये व्यू योर सीनियरिटी का मतलब ही है waiting list number. Okay, so इस पे क्लिक करेंगे आप तो आपको आपके तीनों स्टेट की waiting list number पता चल जाएगी। Okay, so next point is track status. Okay, so यहाँ पे क्लिक करेंगे तो आपके ट्रैक का स्टेटस क्या क्या है वो आपको पता चलेगा। Okay, so next is post adoption. So ये हैं जिनका adoption हो चुका है उनके लिए है ये point post adoption. Okay, so मैं इस पे अलग वीडियो बनाऊंगी कि जिनका adoption हो चुका है उनको कौन-कौन से पॉइंट्स दिखते हैं होम पेज ओपन करने के बाद, वो मैं डिटेल में दिखाऊंगी इसमें। Next is profile updation. Okay, so profile updation में क्या क्या आता है, अपडेट प्रोफाइल पे क्लिक करेंगे तो अगर आपको कोई आपकी इन्फॉर्मेशन चेंज करनी है, आपका एड्रेस, आपका मोबाइल नंबर, आपका ईमेल आईडी, तो आप उस पर क्लिक करके चेंज कर सकते हो। चेंज password पे अगर आप क्लिक करोगे तो अगर आपको लॉगिन करते वक्त का जो आपका password है वो चेंज करना होगा तो यहाँ से चेंज कर सकते हो। वो कैसे चेंज करना है उसका वीडियो मैंने ऑलरेडी डाला है, प्लीज़ देख लीजिए। थर्ड पॉइंट है विड्रॉल। अगर उस पर आप क्लिक करोगे तो अगर आपको आपकी जो adoption की प्रोसेस है उससे अगर आपको पीछे हटना है, आपका कोई भी अगर जेन्युइन रीज़न होगा तो आप विड्रॉल कर सकते हो। Okay, and the last point is log out. That's it. इतने ही ऑप्शन रहते हैं होम पेज पे लॉगिन करने के बाद।
ओके, सो जैसे आप सबने देखा चेंजेस एज सच नहीं हुए हैं, लेकिन कुछ लोगों को कंफ्यूजन हो रहा था इसलिए ये वीडियो अपलोड हो रहा है। ओके, सो अगर आपके और भी कोई क्वेश्चंस होंगे तो आप प्लीज़ बेझिझक मुझे ईमेल कर सकते हो या फिर मुझे यूट्यूब पे कमेंट बॉक्स में मैसेज कर सकते हो। ओके, I hope अभी आपके कोई डाउट नहीं होंगे। इसके अलावा सारी प्रोसेस एज it is है, सारी प्रोसेस सेम है, कोई चेंजेस नहीं हुए हैं। एंड यस, रेफरल्स आने में लेट हो रहा है, मुझे भी बहुत बैड फील हो रहा है कि ये नहीं होना चाहिए था। अभी ये कोरोना आ गया, ये पेंडेमिक आ गया, तो कोई कुछ नहीं कर सकता। ओके, प्लीज़ वेट कीजिए। देखिए थोड़ी ही दिनों की बात होती है, मैं मेरे एक्सपीरियंस से बोलती हूँ, ये दिन कटते नहीं है। I know that. मुझे भी ऐसा हो गया था कि कब आएगा कब आएगा, लेकिन एक बार ही आने की देरी होती है, फिर सब अच्छा हो जाता है। ओके, सो प्लीज़ वेट कीजिए, इलीगल के पीछे मत भागिए, प्लीज़ मत कीजिए ऐसा। Stay calm, stay positive, till then bye.